यारे बच्चो नमस्कार पंद्री प्रशनाली के दो तिन एक क्यूस्टन बचे थे वो आज पढ़ेंगे हम देखें तो क्यूस्टन नमर आठ एक बर्त दिया गया है इस प्रकार से ये इंपोर्टन्ट क्यूस्टन है बोर्ड में कई बार आता है कक्सिया दस में ये भी एक वर्त का व्यास है वो उसका किंद्र है ये एक तिर्बु जिसमें से काट कर निकार दिया गया है बाहर अर्दवर्ट का कौन समकौन होता है इसलिए हमें पता है कि ये कौन 90 डिगरी का होगा क्योंकि ये अर्दवर्ट में बना हुआ कौन है ये जो बुजा है, ये दे रख्ये 6 cm की और ये इसकी बुजा दे रख्ये 8 cm की और ये च्छायंकित बागे आप से पुछा गया है ये बाग तो वैसे तो चित्र में ही साफ दिखाई दे रहा है हमें कि इसका इसमें कोई मतलब नहीं है इस बाग का, इस वर्त का इसमें कोई मतलब नहीं है साब दिखाई दे रहा है कि यह आदा वर्त है आदे वर्त में से एक तिरपुज को काट करके बाहर निकाल दिया गया है तो यह बाग बचेंगे और इृद का इस एत्रफल कुछा है तो अर्दवर्थ के शेत्रफल में से अगर हम इस तिर्वूज का शेत्रफल गटा दें तो ये चायंकित वाग का शेत्रफल आजाएगा लेकिन प्रोब्लम ये है कि हमारे पास अर्दवर्थ की तिर्जा नहीं है देखिएगा AB की लंबाई दियो ही नहीं है AC और BC की लंबाई तो दे रखी है लेकिन AB की लंबाई मारे पास नहीं है और AB वर्थ का व्यास है अगर व्यास की लंबाई नहीं है तो तिर्जा का पता भी नहीं है तो सबसे पहला काम तो हमारा ये ही है कि हम AB की लंबाई गयात करें ये हमें पता ही है कि ये समकौन तिर्बुज है क्योंकि अर्दवर्थ का कौन समकौन ही होता है 90 का ही ये समकौन के सामने वारी बुजा करन है तो करन किसे कहते हैं कि समकौन तिर्बुज में 90 डिगरी के कौन के सामने वारी जो बुजा है वो करन होती है तो ये करण है आदार और लंब हम इसको और इसको मान सकते हैं क्योंकि आदार और लंब में कोई फरक नहीं पड़ता आप इसको आदार और इसको लंब मान लेंगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा स्वाल में इसको लंब और इसको अधार मान लेंगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा तो देखिए फिर पुझ ले लेते हैं हमें कि ए बी सी में अधार मान लेता हूं मैं इसका 6 सेंटीमिटर लंब है इसका 8 सेंटीमिटर और कर्ण हम ज्याद करेंगे तो कर्ण स्केर बराबर सुत्तर होता है अधार की स्केर पलस लंब की स्केर ये पाइथा गोर्सपर में है जो आप आगे परसनावली जो आएगी ग्यार वी उसमें पड़ेंगे कि समकोन तिर पुझ में कर्ण स्केर बराबर होता है अधार स्केर पलस लंब स्केर तो आदार हमारे पास 6 है 6 की स्केर हो जाएगी लब 8 है 8 की स्केर हो जाएगा 6 की स्केर 37 और 8 की स्केर 64 37 और 64 हो जाएगा 100 करन बराबर हो जाएगा 100 का वरगमूल यानि करन बराबर 100 का वरगमूल 10 होता है क्योंकि दस गुणा दस सो बनता है और जोडे में से एक बाहर लेते हैं इसलिए करण आगया दस जैसे इधर से स्केर अठेगी इधर ब्रगमूल का रिसान लगेगा क्योंकि ब्रगमूल निकाड़ना पड़ेगा और ब्रगमूल आजाएगा सो का तस यानि यह जो लंबाई ह 10mm है और यह वर्थ की तरज़े इस दस केँज़ेंगी 5cm यह जो अर्थवर्थ है इसकी तरज़ेंगी मारी पास 5cm अब इस अरदवर्थ को शेत्रफल में से इस तिर्बुज का शेत्रफल में गठाडा है फिर सैंकी ज alleye और इयेगा तो देखें सायंकी जाल ने बाक सेत्रफल ब्राबर अ अ अर्दवर्थ का सेत्रफल माइनेस तिरबुज का सेत्रफल अर्दवर्थ का सेत्रफल हो गया एक प्टे दो पाई आर की स्केल क्योंकि पूरे वर्थ का सेत्रफल पाई आर स्केल होता है इसमें दो का भाग लागते ही अर्दवर्थ का सेत्रफल हो जाता है माइनस ये जो तिरबुज है ये समकोन तिरबुज है और समकोन तिरबुज का सेत्रफल होता है आधार गुणा हुंचाई ज़से अब एक बटए दो गुणा पाई का मांट तीन point एक च्यार गुणा आर है मारे पास 5 तो 5 गुणा 5 माइनस एक पटे दो गुणा में आदार है हमारी पास 6 उन्चाई है हमारी पास 8 समकोर तिर बुज में आदार 6 उन्चाई 8 लंब कोई बोलते हैं उन्चाई अब देखिए 5 पांच पांचे 25 हो गया 3.14 गुणा में 25 बटा में आगया 2 माइनस इसको काट सकते हम 3 से यह आगया 8 यह 24 बटे में बट वही है गुणा और गटाओ एक साथ हाया है तो पहले गुणा करने होंगे फिर गटाओ अब गुणा करें तो गुणा करने इसका 3.14 को 25 से गुणा करना है तो 25 जो के 100 की 0 असर लगई 10 25 एकन 25 दस 35 का पंजा असर लगई 3 25 तीए 25 3 अठाटा है दो अकसर पर पॉइंट है तो दो पर पॉइंट लग जाएगा तो यह आया आपका 80 पॉइंट पांच जीरो बटे में 2 माइनस 24 बटे में 1 अब इसका लगउतम लेंगे तो 2 का रेक का लगउतम लें तो दोनों का बाग जाना चाहिए ऐसी सेंग का लगउतम होगी तो 2 ही आजाएगा 2 में 2 का बाग जारा है 2 में 2 का बाग देंगे तो 1 आएगा 1 को 88.50 से गुना करेंगे तो 78.50 ही आजाएगा माइनस एक का बाग दो में दोगे तो 2 ही आएगा 2 को 24 से गुना करोगे तो 24 दून 48 78.50 में से 48 घटादो तो बचेगा 5 0.8 में से 8 गे 0 और 3 30 30.50 सेंटिमेटर स्केर आजाएगा आगे देखें क्यूस्टर नमबर 9 नोवा क्यूस्टर देखिए इस प्रकार से एक वरग है इस वरग के अंदर डिजाइन मड़े हुए है इस प्रकार से इन डिजाइनों का छेत्र फल हमें बतारा है ये जो डिजाइन मने हुए है इनका छेत्र फल बतारा है इस वरग की बुजा जो दे रखी है वो है दस सेंटेमिटर की दस सेंटेमिटर की बुजा है अब देखिए मैं इस शित्र को आपको अलग-अलग करके दिखा रहा हूँ जैसे कि ये वरग है इस वरग में यदि दो आदा वरत इदर से काड़ते है और आदा वरत इदर से काड़ते है आदे आदे वरत दोनों साइड से हम काड़ते है और इसकी बुजा दस सेंटेमिटर की हो तो ये बसता है पार्ट एक और ये पार्ट दो मान लो ये जो दो वरत हैं आदे आदे एक आदावर्थ और दूसरा आदावर्थ अगर इन दोनों आदावर्थों के सेत्र फ़ल अगर हम इस वर्ग में से घटा दें तो ये पार्ट और ये पार्ट बसता है यानि कि इस सित्र में देखें तो एक नमबर पार्ट ये और दो नमबर पार्ट ये बसता है ऐसे पार्ट है वाँ अगर इन दोनों पार्टों के छेत्रफल निकालें तो साफ दिखाई दे रहा है कि ये वरग का छेत्रफल है वरग में से आदा वर्त इदर से आदा वर्त इदर से तो दो अर्दवर्त गटारे हैं जिनकी तिर्जा पांच होगी क्योंकि व्यास दस है इस मुझा के बराबर दोनों की वर्ग की मुझा बराबरी होती है तो ये भी दस है तो व्यास इसका भी दस है तो इसकी व्यास पांच है इसकी व्यास पांच है तो पार्टे एक दो का छेत्रफन निकालने के लिए वर्ग का छेत्रफन माइनस दो गुणा अर्दवर्थ का छेत्रफन हो जाएगा तो वर्ग का छेत्रफन होता है पुजा की स्केर माइनस दो गुणा अर्दवर्थ का छेत्रफन होता है एक प्टे दो पाई आर की स्केर अब इस वर्ग की पुजा है दस है जाए इसकी मान लोग एक नमबर और दो नमबर पार्ट का छेत्रफन निकालना हो तो यह सेम यह सेम तो दो से तो कड़ेगा, बुजा 10 है, 10 की स्केर, माइनस पाई का मान 3.14, गुड़ा में आर है, आपके पास 5, क्योंकि व्यास 10 है, तो आर 5 होगी, इसकी भी 5 होगी, तो 5 गुणा 5, ये 10 की स्केर 100, माइनस, 5 पाई पाई 25, 25 को गुणा कर दें, 3.14, तो 25 जो के 100, असल 10, 25 जो 25, 10, 35, असल 3, 25 जो 75 जो 3 होगी, ये मैं निकाल रहा हूँ, एक और दो नमबर पार्ट का, इसी प्रकार यदि मैं चित्र दुबारे बना करके आपको बताऊं, ये एक वरग है, इस वरग में से, इस साइड से दो अर्दवर्ट गटा दें, ऐसे, ये अर्दवर्ट और ये अर्दवर्ट, तो ये पार्ट बसते हैं, तीन नमबर और चार नमबर, सेम ऐसा ही चित्र है, इसकी वरग की बुझा दस ही है, ये बुझा भी दस ही आएगी, तो आर्द इसकी भी पांच ही होगी, पूरी बुझा दस है, और इसकी भी पांच ही होगी, यानि कि पार्ट नमबर तीन, और पार्ट नमबर चार का छेत्र फल लिकारने की जूर्ट नहीं है, क्योंकि जो एक और दो का छेत्र फल जितना आएगा, उतना ही तीन और चार का आएगा, क्योंकि सेम वही नाप है, वही आर पांच है, वही बुझा दस है, क्योंकि चितर तो एक ही है, इसकी जो आर है पांच, वही है, इसकी आर भी पांच होगी, क्योंकि वरक की बुझा ये दस है, तो ये भी दस ही होगी, इदर से जो अर्दवर्त आया, इसकी आर भी पांच ह तो कहने का मतलब कि जो हम पार्ट एक और दो का शेत्र फल निकाल दें तीन वैच्यार का निकालने की जुरूरत नहीं है तीन वैच्यार का अगर मुझे निकालना है तो इसी को दो से गुणा कर दूँगा क्योंकि इसी का दूणा हो गाई यह दूणा में इसलिए लगा रहा हूँ कि इसमें दोनों पार्ट के मिक्स है ऐसे एक दो तीन और चार का निकालने तो यह दो के लिए अकेला था तीन और चार निकालने तो दो से गुणा कर देंगे दो गुणा 21.5 अजेगा यह 43 cm2 अजेगा लेकिन मुझे तो 36 cm2 निकालना है इन डिजाइनों का जबकि हमने यह 43 cm2 चेतर फल निकाला है यह खाली जगे पड़ी इनका एक नमबर दो नमबर तीन नमबर और चार नमबर यह जो खाली जगे पड़ी इनका निकाल दिया तो अब तो साब समझ में आई रही होगी कि इस पूरे वरक के छेतर फल में से यदि मैं एक नमबर दो नमबर तीन नमबर और चार नमबर इन पार्टों को गटा दू माँ तो यह जो डिजाइन बचेंगे इनके आएंगे छेतर फल यह बचेंगे फिर तो डिजाइनों का छेतर फल बराबर वर्ग का छेतर फल माइनस पार्ट एक दो तीन वैर चार का छेतर फल अब वर्ग का छेतर फल तो हमने निकला आई था यह भुजा स्केर वर्ग का ही था सो आया था तो वर्ग का छेतर फल सो माइनस च्यारों पार्टों का छेतर फल तीहारीश यह आजएगा 57 cm2 थोड़ा सा फुश्किल क्यूस्टन है समझने के लिए बार बार वीडियो देखना पड़ेगा दो तिन बार यदि वो उपर वाले चितर समझ में आ जाएगे तो यह स्वाल भी समझ में आ जाएगा आगे देखें क्यूस्टन नमबर दसवा आगे देखें क्यूस्टन नमबर दस देखिए इस परकार से एक अर्दवर्त दिया गया है इस अर्दवर्त की तिर्जा साथ सेंटिमिटर है इस अर्दवर्त में से ऐसे एक वर्त काटा गया है और इस अंदर वाले वर्त का छेतर फल में बताना है तो देखिए जो अर्दवर्त की तिर्जा साथ है वो यहाँ पर भी साथ ही होगी ये तिर्जा साथ है तो ये भी तिर्जा ही अर्दवर्द की साथ ही होगी लेकिन ये अंदर वाड़े वर्द का व्यास है और अंदर वाड़े वर्द का हमें बताना है छेतर फर तो देखिये लिखेंगे चुंकि आज़वर्थ की तिर्जा बराबर है अंत्य वर्थ का व्यास अंदर के वर्थ में जो व्यास है वोई इस आदे वर्थ की तिर्जा है तो अंताय वर्थ का व्यास वराबर भी साथ आएगा जो अर्दवर्थ की तिर्जा है साथ वो अंदर वारे वर्थ का व्यास हो जाएगा तो फिर अंताय वर्थ का आर कितनी हो जाएगी आदी हो जाएगी व्यास क्यादी होती है तिर्जा साथ प्टे दो अन्ते वर्त का छेत्र फला में ग्यात करना है पाई यार की सुकेर 22 बटे 7 गुणार 7 बटे 2 है तो 7 बटे 2 गुणा में 7 बटे 2 7 से 7 कैंसल 11 दूनी 22 11 सते 37 बटे में अजेगा 2 अब 37 में 2 का बाग देदें 38.5 सेटिमिटर स्केर आजेगा बाग देकर देख सकते हो आब 37 में 2 का 2 तीए 6 बच गया 1 पॉइंट नहीं 7 उतार लिए 2 आठी 6 बच गया 1 अब पॉइंट पॉइंट की 0 पॉइंट देस 38.5 सेटिमिटर स्केर ये 6 तरफल आजेएगा क्यूस्टन नमर देखिए 11 11 क्यूस्टन है माई पास आरवान और आरटू फिर जाओ वाड़े दो गर्तों की प्रीदियों का योग आरटू वाड़े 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 दो गर्तों की प्रीदियों का योग आर्ट गर्त वाड़े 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 की प्रीदियों के बरावर हैं तो सही विकल पताओ विकल पिक परसन है ओब्जेक्टिव टाइप तो देखिए आर बन और आर टू तिरजाओं वाड़े वर्त की प्रीदियों का योग बताया है आर तिरजाओं वाड़े वर्त की प्रीदियों का योग बताया है तो R की जगे R1 आजेगी 2 πाई R1 प्लैस R2 है तो R के स्थान पर R2 आजेगी ये दो वर्तों की प्रीदियों का योग कर दिया मैंने इस योग को बताया है इसने बड़े वर्त की प्रीदि के योग के बराबर जिसकी तिरजय R है तो बड़े वर्त जो है उसकी तिरजय R के स्थान पर बड़ी R आ गई है अब देखें 2 πाई दोनों में है 2 πाई कुम ले लें यहां से बचेगा R1 यहां से बचेगा R2 2 πाई दोनों में है इसको बाहर निकाड दिया यहां से R1 बच गया यहां से R2 बराबर आ गया 2 πाई R अब 2 πाई दोनों साइड है यह कैंसल हो गई यानि R1 पलस R2 बराबर R यही सही विकल्प होगा कि R1 पलस R2 बराबर होगी R तो यह सही विकल्प आपके अब्जेक्टिव टाइप में दिया है A भाग में तो A आ जाएगा उत्तर चार अब्जेक्टिव टाइप दिये हैं इसमें A, B, C, D तो A भाग में यह उत्तर दिया है A भाग इसका सही विकल्प हो जाएगा आगे किश्चन 12 नमबर जो है वो पहले करवाद चुके हैं बाकी देखेंगे हम अगले वीडियो में तब तक के लिए